Hi guys, welcome to my pregnancy series. आज हम बात करेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान कौन सी वैक्सीनेशंस लगाना बिल्कुल ज़रूरी है और कौन सी ऐसी वैक्सीन्स हैं जो ऑप्शनल हैं, आप चाहें तो ले सकते हैं और आप चाहें तो छोड़ भी सकते हैं, और इन वैक्सीन्स को लगाने का टाइमिंग आपका क्या होना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसे अपने फ्रेंड्स, फैमिली सबके साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी जानकारी मिल सके। Now let's get started. तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इंडिया का जो नेशनल वैक्सीनेशन प्रोग्राम है उसके अकॉर्डिंगली एक वैक्सीन जो हर pregnant women को लगनी ही चाहिए उनकी प्रेगनेंसी के दौरान, वो है टेटनस की वैक्सीन। टेटनस की वैक्सीन के दो डोज लगते हैं। पहला डोज लगता है अराउंड फिफ्थ मंथ और दूसरा डोज लगता है अराउंड सेवेंथ मंथ। नॉर्मली इन दो डोजेज में मिनिमम एक महीने का गैप ज़रूर होना चाहिए। हाउएवर हो सकता है कि आपके डॉक्टर इसे थोड़ा सा अर्ली या थोड़ा सा लेट भी एडवाइस करें, बट बिटवीन this time आपको ये दो डोजेज लग जाने चाहिए। अब इसी चीज़ में एक जो तरक्की हुई है वो ये है कि पहला डोज तो आपको टेटनस का लगता है, पर जो दूसरा डोज है वो आपको बूस्टर लगता है, जिसको बोला जाता है टी डैप, यानी tetanus plus diphtheria and whooping cough, जिससे ये देखा गया है कि मदर को भी प्रोटेक्शन मिलती है और जो न्यूबॉर्न बेबीज़ हैं उन्हें भी वूपिंग कफ से काफ़ी हद तक प्रोटेक्शन मिलती है। अगर आप एक न्यूबॉर्न बेबी का वैक्सीनेशन चार्ट देखेंगे तो उसमें भी उनको ये वैक्सीन लगती है। तो ये एक चेंज रिसेंट ईयर्स में हुआ है कि पहली डोज टेटनस और दूसरी डोज टी डैप यानी tetanus, diphtheria and whooping cough की लगती है। तो ये तो हो गई ज़रूरी वैक्सीन। अब इसके अलावा दो ऐसी वैक्सीन्स हैं जो ऑप्शनल हैं, आप अपने डॉक्टर से डिस्कस करके इसे लगवा सकते हैं या आप इसे छोड़ भी सकते हैं। कई बार हो सकता है कि आपके डॉक्टर ही खुद एडवाइस करें कि आपको ये वैक्सीन ज़रूर लेनी चाहिए। तो पहली वैक्सीन है कोरोना वायरस की वैक्सीन जो रिसेंटली अप्रूव हुई है कि pregnant women और ब्रेस्ट फीडिंग मॉम्स को इंडिया में लगनी चाहिए। मैं खुद ये वैक्सीन ऑलरेडी ले चुकी हूँ और इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो भी बनाया है कि इसके प्रोज एंड कॉन्स क्या हैं, वो वीडियो आप जाके देख सकते हैं। दूसरी वैक्सीन है फ्लू वैक्सीन, जो बेसिकली इन्फ्लुएंजा फ्लू के लिए है या H one N one virus या स्वाइन फ्लू बोल लीजिए, उसके लिए वैक्सीन है। ये भी एक ऑप्शनल वैक्सीन है, आप चाहें तो लगवाएं और आप चाहें तो छोड़ सकते हैं। स्वाइन फ्लू के बारे में अगर आप पढ़ेंगे तो 2009 में स्वाइन फ्लू का आउटब्रेक हुआ था। ये भी एक रेस्पिरेटरी वायरस ही है और जब ये आया था तो ये बहुत फैला था। इनफैक्ट डब्ल्यू एच ओ ने इसको भी एक पैंडेमिक ही कंसिडर किया था, बट बहुत ही जल्द इसकी वैक्सीन बन गई थी। The reason ये बोला जाता है कि pregnant women को ये ले लेना चाहिए because जिन लोगों की इम्यूनिटी लो होती है, जैसे प्रेग्नेंट मॉम्स हो गए, छोटे बच्चे हो गए या एल्डरली लोग हो गए, उनको अगर ये फ्लू हो जाता है तो उनकी कंडीशन जो है वो सिवियर हो सकती है, डिटीरियोरेट ज़्यादा हो सकती है, जहां आपको ज़्यादा दवाइयाँ लेनी पड़े, हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत पड़े, जो आप प्रेगनेंसी में रिस्क नहीं ले सकते। तो it is always a good idea कि मदर की प्रोटेक्शन के लिए आप फ्लू वैक्सीन भी ले लें। नाउ ये तीन वैक्सीन जो है आप प्रेगनेंसी के पीरियड के बीच में लेते हो, बट अगर आप चाहो, अगर अभी तक आपने प्रेगनेंसी नहीं प्लान करी है, आप आगे करने वाले हो, तो और भी अच्छा होगा कि आप पहले ही कोरोना वायरस की वैक्सीन ले लो, पहले ही फ्लू की वैक्सीन ले लो और फिर अपनी प्रेगनेंसी को प्लान करो ताकि उससे आपको प्रोटेक्शन मिल जाए। एंड अब मैं आपको कुछ ऐसी वैक्सीन्स बताऊंगी जो आइडियली आपको प्रेगनेंसी फेज से पहले ही ले लेनी चाहिए। इन वैक्सीन्स में लाइव वायरस होता है और जिन भी वैक्सीन में लाइव वायरस होता है वो आपकी प्रेगनेंसी फेज में आपको नहीं दिया जा सकता। इसीलिए जब आप डॉक्टर्स के साथ कंसल्टेशन करना शुरू करते हैं तो उनका ये एडवाइस होता है कि आप पहले ही ये वैक्सीन्स लगा लो और अपने आप को प्रोटेक्ट कर लो, बिकॉज ये जो बीमारियां होती हैं ये मदर के लिए भी काफ़ी खतरनाक होती हैं और मदर से बेबी को भी ट्रांसफ़र हो सकती हैं। तो सबसे पहले है रुबेला की वैक्सीन, जिसको एमएमआर भी बोला जाता है, मीजल्स, मम्स एंड रुबेला। ये भी न्यूबॉर्न बेबीज को लगता है अगर आप उनका वैक्सीनेशन चार्ट देखेंगे तो। तो रुबेला भी एक वायरल इन्फेक्शन है। ये जब नॉर्मल लोगों को होता है तो उनको शायद पता भी नहीं चलता, बिल्कुल आसानी से निकल जाता है, पास हो जाता है। बट अगर प्रेग्नेंट वुमन को रुबेला हो जाए तो ये काफ़ी खतरनाक होता है मदर के लिए भी, और मदर से ये इन्फेक्शन जो है बच्चे पे चला जाता है और कई केसेस में मिसकैरेज या बच्चे में अबनॉर्मेलिटीज़ देखी गई हैं ड्यू टू रुबेला इन्फेक्शन। इसीलिए बोला जाता है कि रुबेला की वैक्सीन आपको पहले ही लग जानी चाहिए। दूसरा है hepatitis A, hepatitis B. Again hepatitis A और बी भी बहुत खतरनाक होते हैं, इनकी वैक्सीन आपको ज़रूर लेनी चाहिए। In fact not only pregnant women, सबको इसकी वैक्सीन ज़रूर लेनी चाहिए। तीसरा है चिकन पॉक्स। चौथा है सर्वाइकल कैंसर की वैक्सीन जो स्पेशली वुमेन के लिए होती है। एंड लास्ट है मेनिंगोकॉकल। मेनिंगोकॉकल भी एक ऐसी वैक्सीन है जो बच्चों को अब बहुत लग रही है। तो डिपेंडिंग ऑन आप किस एरिया में रहते हैं, वहाँ पे ये इन्फेक्शन होने के क्या चांसेस हैं, आप अपने डॉक्टर से ये डिस्कस कर सकते हैं। तो ये जो मैंने आपको अभी वैक्सीन्स बताई, ये सारी ऑप्शनल वैक्सीन है, टोटली आपकी चॉइस है आपको लेनी है या नहीं। मैंने कबीर के होने से पहले ये सारी वैक्सीन्स ली थी मेरे डॉक्टर के एडवाइस के accordingly, because as a mother आप जब ये चीज़ें सुनते हो तो आपको ये फील होता है कि आप सेफ रहो, वो ज़्यादा ज़रूरी है दैन बीइंग सॉरी कि आपको वो इन्फेक्शन हो गया एंड उससे कोई ना कोई अबनॉर्मेलिटीज़ या कोई डिफेक्ट्स वगैरह बच्चे में चले गए। तो नेक्स्ट टाइम जब आप अपने डॉक्टर को विजिट करें तो ये ज़रूर डिस्कस करें, अपना टेटनस का इंजेक्शन टाइम पे ज़रूर लगवा लीजिए, बिकॉज इससे मदर्स को बहुत अच्छा प्रोटेक्शन मिलता है। Thank you for watching and loving MomCom India. हमारी वेबसाइट को ज़रूर चेकआउट कीजिएगा, momcomindia.info, जहां पे आपको बहुत सारे आर्टिकल्स मिलेंगे on pregnancy and parenthood. And हमारे इंस्टाग्राम हैंडल पे भी हमें ज़रूर फॉलो कीजिएगा, जहां पे हम एक फन वे में आपसे कनेक्ट करते हैं और काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.